सबको नमस्कार दिल्ली के अपने दो करोड़ लोगों ने मिलके अपने मेहनत से सावधानी से करोना के उपर हम सब लोगों ने मिलके काफी काबू पालिया है लेकिन अभी अपने को निश्चिंत नहीं होना सारी सोशल डिस्टेंसिंग मास्क यह सब हम अपनी अत्यात बरते रहेंगे क्योंकि करोना कभी भी बढ़ सकता है लेकिन अपने सामने अब एक बड़ी चुनौती है कि किस तरह से अर्थ व्यवस्था को पट्री पे लाया जाए लोगों की दुकाने बंद हो गई है धंदे बंद हो गई है इंडस्ट्री बंद हो गई है लोगों को काफी तकलीफ का सामना करना पढ़ रहा है ऐसे में अब दिली के लोगों ने बड़ी बड़ी चुनौतियों को स्विकार किया और उनको चैलेंज को स्विकार करके जीता आए तो मैं समझता हूं कि हम सब लोग मिलके इस अर्थ व्यवस्था की चुनौती को भी ह थोड़ी देर पहले हुई थी हमारी उसमें एक महत्वपून निर्नय लिया गया है जो मैं समझता हूं कि दिल्ली की अर्थ विवस्था को आगे ले जाने में महत्वपून कदम होगा दिल्ली में डीजल के दाम काफी ज्यादा थे अभी तक दिल्ली में डीजल अभी 82 रुपए कल का जो दिल्ली में डीजल का रेट है वो 82 रुपए था आज दिल्ली की कैबिनेट ने निर्ने लिया है कि दिल्ली में डीजल के उपर और डीजल के उपर वैट के रेट 30 प्रतिशत से घटाके 16.75, 16.75% कर दिये जाएंगे तो काफी बड़ी रिड़क्शन की जा रही है इस से दिल्ली में डीजल के दाम 8 रुपए 36 पैसे प्रति लीटर कम हो जाएंगे तो जो डीजल कल 82 रुपए का मिल रहा था वो डीजल अब 73 रुपए 64 पैसे का मिलेगा बहुत सारे इंडस्ट्रीज से बहुत सारे व्यापारियों से लोगों से ये डिमांड आ रही थी कि डीजल के ज्यादा रेट की वज़े से सब को तकलीफ हो रही है लोगों के बजट पे असर पड़ रहा है व्यापारियों को तकलीफ है इंडस्ट्री को तकलीफ है मैं समझता हूं कि इस निर्ने से दिल्ली की अर्थ विवस्था को एक पुष देने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी पिछले एक हफते से हम लोग दिल्ली की अर्थ विवस्था को बढ़ाने के लिए कई सारे कदम उठा रहे हैं जैसे सोंवार को मैंने एलाम किया था कि रेडी पट्री वालों को काफी तकलीफ हो रही है जिनके काम करने वाले लोग कोरोना के दुरान फैक्टरी बंद होने से अपने अपने गाउं चले गए और अभी लोटके नहीं आए दीरे दीरे आ रहे हैं लोग तो उनको काम करने वालों की कमी हो रही है ऐसे बहुत सारे लोग है जो काम करना चाहते हैं लेकिन उन्हें पता नहीं कि हम कहां जाएं नौकरी मांगने के लिए इन सब लोगों को मिलाने के लिए जो काम देना चाहते हैं और जो काम लेना चाहते हैं उनको मिलाने के लिए अभी हमने दो-तिन दिन पहले jobs portal शुरू किया था, उसमें इतना जबरदस्त response आ रहा है, और मुझे बड़ी खुशी है, मैंने तो सोचा भी नहीं था, अभी job portal एनॉंस किये हुए 3-4 दिन ही हुए है, लगबग 7,577, 7,577 कमपनियों ने या काम देने वालों ने अभी तक register क किया है, 2,4,785 नौकरियां इसमें advertise की गई है, 2,4,785 नौकरियां इसमें आई है अभी तक, और 3,22,865 लोगों ने नौकरी के लिए अपलाई किया है, तो जैसे मैं कल एक TV चैनल पर देख रहा था, एक jeans बनाने की किसी की factory है, उसने बताया कि मेरे 35 काम करने वाले लोग हो हैं, बाकि सब चले गए, और बोला मुझे लोग नहीं मिल रहे थे, इसलिए मैं factory शूरू नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब से जॉब्स पोर्टल आया है, बोला उसमें मैंने इसको डाला कि मिरे 35 मिची है, और बोला मिरे को 190 से जादा लोगों के call आ चुके हैं, कि वो काम करने के लिए तैयार है, मुझे लगता इस कदम से अपनी अर्थविवस्था को बहुत जादा push मिलेगा, तो मैं सभी दिल्ली की जितने व्यापारी हैं, जितने industrialists हैं, सब से अपील करता हूं कि आईए सब लोग मिलके दिल्ली की अर्थविवस्था को फिर से एक बार पट जनके रखें, लेकिन अब अपना काम काज हम सब लोग शुरू करते हैं, इंडस्ट्री वाले इंडस्ट्री खोलें, और आने वाले दिनों के अंदर मैं इंडस्ट्री के लोगों से व्यापारियों से बड़ी संख्या में मिलने जा रहा हूं, जूम कॉल के जरिए, वीडि बड़ी समस्यों